हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Info Capsule पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Russia के डेड हैंड सिस्टम के बारे में कि ये सिस्टम क्या है और क्या अमेरिका, India और बाकी देशों को भी ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए। डिस्कस करेंगे हम इन सब बातों के बारे में, तो आप बने रहिए मेरे साथ आपके अपने चैनल Info Capsule पर। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैं चाहता हूँ आप सभी को इस टॉपिक के बारे में जानकारी होनी चाहिए, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक देखिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, डेड हैंड रूस का एक न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च सिस्टम है। इसको रूस वाले एक और नाम से भी बुलाते हैं और ये है पेरीमीटर। मगर अमेरिकन, यूरोपियन और अन्य देशों के लोग इसको डेड हैंड के नाम से ही जानते हैं। इसकी शुरुआत यूएसएसआर ने की थी, मतलब रूस के टुकड़े होने से पहले के देश जिसको यूएसएसआर बोलते थे उसने ये बनाया गया था। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये सिस्टम करीब 1970 से लेकर 1980 के बीच में बनाया गया और आज के समय भी रूस इसका एक अपग्रेडेड वर्जन इस्तेमाल कर रहा है। तो दोस्तों, ये डेड हैंड सिस्टम ये सुनिश्चित करता है कि कल को रूस को अगर कुछ हो जाता है, मान लीजिए कि कल को रूस के ऊपर न्यूक्लियर मिसाइल से अटैक होता है, तो उसके बाद सेमी ऑटोमेटिक तरीके से डेड हैंड सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और ये अपनी मिसाइल अपने आप लॉन्च करना स्टार्ट कर देगा, फिर चाहे इनकी राजधानी मॉस्को पूरी तरह नष्ट ही क्यों ना हो चुकी हो। इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा और डिटेल में मैं आपको यहाँ समझाता हूँ। तो दोस्तों, सन 1990 में Russia के स्ट्रेटेजिक रॉकेट फोर्सेस के कमांडर ने एक रशियन न्यूज़पेपर को दिए गए इंटरव्यू में ये बताया था कि इसको बनाने के पीछे उनका क्या मकसद था। देखिए, Russia ये मानता है कि अगर अमेरिका की तरफ से यहाँ, अगर आप मैप में देखें तो पता चलेगा कि यहाँ अमेरिका की तरफ से अगर 50 न्यूक्लियर मिसाइल रूस के ऊपर लॉन्च किए जाते हैं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मिसाइल लॉन्च होंगे, तो चाहे उनकी स्पीड जो भी हो, Russia को यहाँ काफी टाइम मिल जाएगा, जो कि कम से कम भी लगाएं तो तकरीबन 10 से 15 मिनट इनको यहाँ पर मिलेंगे, जिसमें ये जवाबी हमला करने में सक्षम है। लेकिन अगर ये दूरी कम हो जाती है, मान लीजिए अमेरिका ये स्ट्राइक यूरोप के किसी देश से करता है, तो इस स्थिति में Russia को रिएक्ट करने का समय नहीं मिल पाएगा। इनके शब्दों में कहें तो इन्होंने कहा था कि अगर ये मीडियम रेंज मिसाइल हमारे बॉर्डर के करीब से छोड़ी जाएं तो ऐसी स्थिति में ये missiles केवल 2 से 3 मिनट के अंदर ही अपने टारगेट पर स्ट्राइक कर देंगे। ऐसे में क्या हम रशियंस को जवाब देने का समय मिल पाएगा? इतने कम समय में तो जो इनके राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वो भी ये समझ नहीं पाएंगे क्या हुआ, और इससे पहले कि वो न्यूक्लियर अटैक करने के ऑर्डर जारी करें, वो शायद इस धरती पर रहे ना। तो इसका सॉल्यूशन जो इन्होंने निकाला वह है पेरीमीटर। ये सिस्टम ये सुनिश्चित करता है कि अगर मान लीजिए Russia की जो टॉप लेवल लीडरशिप है, मतलब इनके जो प्रेसिडेंट हैं, आर्मी जनरल हैं, अगर ये किसी न्यूक्लियर हमले में मारे जाते हैं, जो कि पॉसिबल भी है, क्योंकि अगर आप मॉस्को में एक न्यूक्लियर मिसाइल दाग देते हैं तो ये एक पल में पूरा का पूरा शहर तबाह कर सकती है। ऐसे सिनेरियो में ये सुनिश्चित करने के लिए कि Russia अपना बदला ले पाए, ये पैरामीटर सिस्टम बनाया गया था। अब इसमें क्या होगा कि अगर मान लो एक बार मॉस्को खत्म हो गया, या इसके साथ इसके दूसरे शहर भी जहाँ लेट से अमेरिका को पता है कि Russia की मिलिट्री फैसिलिटीज अवेलेबल हैं, वो भी खत्म कर दिए जाते हैं, तब भी हमेशा Russia में अंडरग्राउंड एक बंकर रहेगा जिसकी जानकारी किसी के पास भी नहीं है। वहाँ पर कुछ ऑफिसर तैनात रहेंगे और उनके पास काफी इक्विपमेंट्स हैं, टेक्नोलॉजी हैं, डिवाइसेज हैं, ये चेक करने के लिए कि Russia की जो सतह है, मतलब उनके ऊपर की धरती, क्या वहाँ पर रेडिएशन के लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, क्या मॉस्को से संपर्क नहीं हो पा रहा। तो इस तरह के इनके कई सारे चेक पॉइंट्स होते हैं कि अगर ये सब कुछ कंफर्म हो चुका है तो नीचे से ही ये लोग पैरामीटर सिस्टम को एक्टिवेट कर देंगे। इसके बाद ऑटोमेटिकली Russia के जो missiles हैं ये अमेरिका की तरफ लॉन्च होने स्टार्ट हो जाएँगे। अब दिक्कत यहाँ पर यह है कि जब मॉस्को में एक सेंट्रल कमांड रहेगी तो वो लोग काफी अच्छे तरीके से सटीकता के साथ इन missiles को गाइड कर सकते हैं। पर अगर मान लीजिए Russia की न्यूक्लियर कमांड में गिनती के तीन चार टॉप लेवल ऑफिसर ही बचते हैं और इनको बहुत ही जल्दी कुछ ही मिनटों के अंदर ये सारी न्यूक्लियर missiles लॉन्च करनी है, तो वो लॉन्च ज्यादा सटीकता के साथ नहीं हो पाएगा और Russia बहुत जल्दी अपने missiles रैंडमली लॉन्च करना स्टार्ट कर देगा। इसमें से कुछ missiles अमेरिका को हिट करेंगे, मगर ये भी पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कि कुछ missiles मैक्सिको या ब्राजील तक को भी निशाना बना लें, क्योंकि ये सब missiles इतनी तेजी से छोड़े जाएँगे कि इनको संभाल पाना उस समय बहुत मुश्किल होगा। अब अगर मान लीजिए ये खबर मिलती है कि साउथ कोरिया की धरती से अमेरिका ने रूस पर न्यूक्लियर अटैक किया है, क्योंकि USA की मिलिट्री आपको पता होगा कि आज के समय अलग-अलग देशों में मौजूद है, तो अगर Russia को यह पता चलता है कि ये स्ट्राइक अमेरिका की जमीन से ना होकर मान लीजिए साउथ कोरिया से आया है और आने वाले कुछ घंटों में और भी missiles वहाँ से आ सकते हैं, तो उसके जवाब में साउथ कोरिया पर भी Russia न्यूक्लियर अटैक करेगा, जिससे वहाँ पर भी काफी नुकसान होगा। इसलिए ये कहा जाता है कि Dead Hand अपने आप में काफी खतरनाक सिस्टम है। और इस टॉपिक के ऊपर एक बहुत ही फेमस किताब भी लिखी गई है डेविड ई हॉफमैन के द्वारा, इसका नाम है द Dead Hand. अच्छा, इस किताब में डेविड हॉफमैन ने एक काफी रोचक किस्सा भी बताया। उन्होंने कहा कि जब विक्टर यासिन, जो कि इनके कमांडर थे इस प्रोग्राम के, जब वो अपनी पोजीशन से रिटायर हो गए तो एक बार छुट्टियाँ मनाने के लिए कैलिफोर्निया गए थे और वहाँ घूमते वक्त इन्होंने एक लाइट हाउस देखा था। लाइट हाउस आपको पता ही होगा, एक ऊँचा टावर होता है समुद्र के किनारे। तो इन्होंने लाइट हाउस देखते हुए गाइड से ये कहा कि मैंने ये लाइट हाउस काफी बार देखा है, इसके बारे में मैंने काफी बार पढ़ा भी है। तो गाइड ने इनसे पूछा कि क्यों आप इससे पहले कैलिफोर्निया आ चुके हैं क्या? तो विक्टर यासिन ने यहाँ पर कहा नहीं, यूएसएसआर में बैठकर हमारा प्लान ये था कि जो हमारा पहला अटैक होगा न्यूक्लियर वेपन का Dead Hand के तहत, वो हम इस लाइट हाउस पर करेंगे, क्योंकि इसके नीचे की धरती काफ़ी कमज़ोर है। और अगर यहाँ पर अटैक होता है तो एक बहुत बड़ा भूकंप भी आ सकता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि कितनी सटीक प्लानिंग यूएसएसआर ने इन न्यूक्लियर अटैक को लेकर कर रखी है। इसी तरह के कई और रोचक किस्से इस किताब में लिखे गए हैं। अगर आपको ये, ये पसंद है तो आप ये किताब खरीद कर पढ़ भी सकते हैं। अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि अगर Russia का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा पहले ही हमले में नष्ट किया जा चुका है तो क्या उसके पास मिसाइल लॉन्च करने की क्षमता बचेगी? तो देखिए इसका जवाब होगा हाँ क्योंकि Russia के बहुत सारे न्यूक्लियर मिसाइल आपको मिलेंगे सिलोस में। सिलोस जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यह एक अंडरग्राउंड फैसिलिटी होती है मिसाइल लॉन्च करने के लिए। इसको अगर करीब से देखें तो ये कुछ ऐसी दिखती है। तो दुनिया के कई देशों के मिसाइल इसी तरह सीलोस में है। तो शुरुआती न्यूक्लियर अटैक से भी इनको कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, इसलिए अगर Dead Hand को एक्टिवेट कर दिया जाता है तो ये सभी missiles बहुत जल्दी लॉन्च किए जा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं साल 2020 की। क्या आज भी Dead Hand की कोई अहमियत है? तो मैं कहूँगा जी बिल्कुल है, क्योंकि आज हम सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक missiles की बात करते हैं जिनकी स्पीड 10 मार्क तक पहुँच रही है, जिसके कारण किसी भी देश पर कुछ ही मिनटों में 20 से 30 मिसाइल तक दागे जा सकते हैं, जिसकी वजह से उस देश को जवाबी हमला करने का समय तक भी नहीं मिल पाएगा। इसीलिए यूएस में भी ये डिस्कशन अब स्टार्ट हो चुका है और ऐसा सिस्टम होना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि दुनिया को यह भी पता होना चाहिए कि इस देश के पास Dead Hand System है, ताकि कोई भी देश उस देश पर अटैक करने से पहले हज़ार बार सोच ले। अब क्योंकि यूएस में भी इस पर डिस्कशन हो रहा है और क्योंकि India ऐसे पड़ोस में रह रहा है जहाँ पर दो न्यूक्लियर आर्म्ड देश पाकिस्तान और चाइना बिल्कुल हमारे पड़ोस में हैं, तो India को भी कहीं ना कहीं ऐसे सिस्टम पर काम करना होगा और सारी दुनिया को ये बताना होगा कि India ने भी एक Dead Hand जैसा सिस्टम तैयार कर लिया है, जिसके कारण अगर हमारे किसी भी शहर पर ऐसा अटैक होता है तो ये सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और दुश्मन देश पर न्यूक्लियर अटैक कर देगा। बाकी दोस्तों, ये मेरा अपना पर्सनल मानना है। आपको क्या लगता है, क्या India के पास भी Dead Hand जैसा सिस्टम होना चाहिए? अगर आपको लगता है कि हाँ होना चाहिए तो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों, ये था सारा एनालिसिस इस पूरे Dead Hand System का। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।